हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे फिर से स्वागत है। तो अभी हम बात करने वाले हैं Adani Power के बारे में। तो देखिए, आज पूरे के पूरे दिन इसके अंदर बहुत ही ज़बरदस्त खींचातानी चली, जैसे आपने देखा आज का ट्रेडिंग सेशन। तो आज इसके ट्रेडिंग सेशन में कब कब क्या क्या हुआ वो सारा कुछ हम इस Video के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। दूसरी बात, ये जो आज का जो ट्रेडिंग सेशन रहा है उसके अंदर कितनी स्ट्रेंथ है और कल इस शेयर के अंदर क्या हो सकता है। देखिए, और अगर हम लास्ट के टाइम आते आते बात करते हैं, यानी कि तीन साढ़े तीन बजे के आसपास की अगर हम बात करते हैं, तो उस टाइम पे मार्केट एकदम से बहुत ही तगड़े तरीके से गिरी। और अगर हम टाटा Power की बात करते हैं तो उसमें आपको दस परसेंट पे दस पर दस या पंद्रह परसेंट के आसपास लोअर सर्किट भी लगता हुआ दिखाई दिया, लेकिन उसके बाद में वो सर्किट हट गया था। और अगर हम Adani Power की बात करते हैं तो देखिए इतनी आ, मतलब इतने बुरे माहौल में भी Adani Power नहीं गिरा। तो ये क्लियर क्लियर संकेत हैं। देखिए Adani Power और या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि power सेक्टर के अंदर एक न्यूज़ आई है, तो वो न्यूज़ का भी हम नेक्स्ट Video में पूरा का पूरा विश्लेषण करेंगे, उस न्यूज़ का कितना इम्पैक्ट पड़ने वाला है और आज का जो ट्रेडिंग सेशन है वो क्या और कैसा रहा, इस Video के अंदर वो सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं जल्दी से। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, हम आपके लिए इसी तरह से नए नए अपडेट्स लाते रहते हैं। तो देखिए, आज Adani Power के अंदर का जो ट्रेडिंग सेशन था वो बहुत ही अच्छा था। दस परसेंट के आसपास तीन से चार बार इसके अंदर अपर सर्किट भी लगते हुए दिखाई दिए। और जब जब जैसे जैसे एकदम से साढ़े तीन बजे के आसपास, तीन बजे के आसपास एक न्यूज़ भी आई power सेक्टर को लेकर के, और उस न्यूज़ के बाद टाटा Power की अगर हम बात करते हैं तो वो बिल्कुल ही लुढ़कता दिखाई दिया, जबकि Adani Power ने Adani Power अपने आप को संभाल के अपने आप को संभाल के रखा Adani Power ने। अगर हम इसके देखिए आज के ट्रेडिंग सेशन की बात करते हैं तो देखिए अगर हम लास्ट की बात करते हैं तो इसमें जो आज वॉल्यूम जनरेट हुआ वो लगभग लगभग इकहत्तर सात करोड़ अठारह लाख के आसपास। इसका जो हाई बना था वो एक सौ पंद्रह रुपये और जो इसका लो बना था एक सौ पैंतीस रुपये पचास पैसे के आसपास। तो देखिए इसमें सबसे बड़ी गनीमत तो ये रही, देखिए पहले ये जब मार्केट सुबह सुबह डाउन आ गई थी तो जैसे आपको इस चार्ट में दिख पा रहा है तो जो शेयर प्राइस था वो देखिए बिल्कुल डाउन आ गया था, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास आ गया था। और एक सौ पंद्रह रुपये जब आया था तो देखिए हमें भी ऐसे लग रहा था कि बस अब इसके अंदर लोअर सर्किट ना लग जाए। और उस टाइम की अगर हम बात करते हैं तो उस टाइम पे सेलर एकदम से इस शेयर के अंदर दोबारा से हावी होते भी दिखाई दिए थे, लेकिन वहाँ से फिर दोबारा से एक अच्छी खासी रिकवरी शेयर ने दी।
और जिस हिसाब
से लास्ट में आते आते सारे शेयर से एकदम नेगेटिव टेरिटरी में चले गए थे, तो लेकिन Adani Power वहीं दस परसेंट के आसपास ऊपर रहा, क्लोज भी एक सौ तेईस रुपये बीस पैसे के आसपास हुआ, यानी कि दस परसेंट मतलब शेयर ऊपर ही था। और वहीं अगर हम देखिए एक बजे के ट्रेडिंग सेशन की बात करते हैं, जैसे आपको इस स्क्रीन में दिख पा रहा है, तो उस टाइम पे इसका एक सौ पंद्रह रुपये वाला लो बन चुका था। और उस टाइम पे जो वॉल्यूम्स था, तो उस टाइम पे जो वॉल्यूम था वो पाँच करोड़ सोलह लाख के आसपास था। वहीं शेयर में अपर सर्किट यहाँ पर लगा हुआ था और उनतालीस लाख शेयर बाइंग के लिए लगे हुए थे। अगर हम इसके एक बजे के फिर दोबारा दो चार मिनट के बाद की बात देखते हैं तो उस टाइम पे बावन लाख पाँच करोड़ सत्ताईस लाख के आसपास शेयर में वॉल्यूम जनरेट हो चुका था। लेकिन यहाँ पर अब सेलर भी आ गए थे, पच्चीस दो लाख तिरपन हज़ार के आसपास सेलर थे और बायर इकतीस लाख के आसपास थे। तो देखिए कंटिन्यू इसके अंदर सेलर आ रहे थे, लेकिन जो प्रेशर बनाने की कोशिश हो रही थी आज सेलर्स की तरफ से, लेकिन वो बन नहीं पाया और शेयर आज पॉजिटिव टेरिटरी के अंदर ही रहा। और अगर हम देखिए एक बजकर दस मिनट की बात करते हैं तो उस टाइम पे अठहत्तर हज़ार के आसपास सेलर थे, हाई लो इसका एक सौ पंद्रह, एक सौ पैंतीस था और जो वॉल्यूम था यहाँ पर पाँच करोड़ बावन लाख के आसपास था और जो बायर लगे हुए थे यहाँ पर बत्तीस लाख के आसपास बायर भी लगे हुए थे। तो देखिए कहने का मतलब ये है कि आज शेयर ने, शेयर के अंदर जो सेलर्स थे उन्होंने काफ़ी अच्छा प्रेशर बनाने की कोशिश की, मतलब पूरा का पूरा इस शेयर को आ, मतलब यहाँ से निगेटिव टेरिटरी में ले जाने का सोचा, लेकिन देखिए शेयर भी बिल्कुल मजबूत होकर के खड़ा था और जो बायर्स थे, बायर पूरे के पूरे यहाँ पर लगे हुए थे और आज बेचने का बिल्कुल किसी का भी मन नहीं था। और मैंने भी लास्ट टाइम जो वीडियोस बनाई थी उसमें मैंने क्लियरली बोला था कि आपको ये शेयर बिल्कुल भी नहीं बेचना है। और अभी देखिए इसके अंदर एक रैली स्टार्ट हुई है। हालांकि एक पावर, पावर अगर पावर सेक्टर की अगर हम बात करते हैं तो देखिए पावर सेक्टर के अंदर तो थोड़ी एक बैड न्यूज़ आई है और हो सकता है उसका थोड़ा बहुत इम्पैक्ट पड़े, लेकिन इतना बड़ा इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला है। और जो कुछ आ इम्पैक्ट पड़ने वाला था, जो हो सकता था आज ही हो सकता था, लेकिन आज ये नेगेटिव टेरिटरी में जाने से बच गया और शेयर ने भी थोड़ा सा, जैसे आपको इस स्क्रीन में दिख पा रहा है गोले के अंदर, तो वहाँ पर मतलब शेयर दोबारा से उठने की कोशिश करी है शेयर ने। और कल आपको देखिए अगर मान के चलो मार्केट डाउन रहती है तब इसके अंदर जरा मरा थोड़ी बहुत करेक्शन आ सकती है, वरना देखिए जो बायर्स हैं इसमें कंटिन्यू बढ़ते ही जा रहे हैं। और अगर मान के चलो थोड़ी बहुत करेक्शन भी आती है तो देखिए अगर मान के चलो आप किसी शेयर को लेकर के बैठते हैं तो आप ये सोचिए कि शेयर कंपनी अच्छी है, कंपनी के फंडामेंटल्स को आप आपको मेनली देखना चाहिए। और अगर हम देखिए इसके 18 अक्टूबर के यानी कि कल के ट्रेडिंग सेशन की बात करते हैं तो पूरा का पूरा 10 परसेंट का सर्किट सुबह से शाम तक इसमें लगा रहा था। और कल भी आपको देखिए कुछ अच्छा ही देखने को मिलेगा इस शेयर के अंदर, क्योंकि आज जो क्लोजिंग हुई है इसकी पॉजिटिव पे क्लोजिंग हुई है शेयर की। तो देखिए आपको इसको बेच करके बिल्कुल भी नहीं चलना है, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ काम कर सकते हैं और ये शेयर आपको दोबारा से ऊपर जाता दिखाई देगा कल के ट्रेडिंग सेशन में, क्योंकि जो अभी करेक्शन आई है वो इतनी करेक्शन नहीं है जितना हमने सोचा था, लेकिन करेक्शन आना भी ज़रूरी है इस इस तरह की मार्केट में। लेकिन वो ये कि एक तो करेक्शन लास्ट टाइम में आई वो हमारे लिए ठीक रहा, दूसरा कि जो हमारा शेयर है Adani Power वो निगेटिव टेरिटरी में नहीं गया, ये हमारे लिए दोनों बेस्ट पॉइंट है। बाकी इसके अंदर एक न्यूज़ भी आई है जो हो सकता है कि पावर सेक्टर के लिए थोड़ी ख़राब भी हो सकती है, तो उस न्यूज़ का हम पूरा का पूरा Complete Analysis करेंगे, तो उस Video को भी आप देखिएगा, वो थोड़ी बहुत देर में एक घंटे के अंदर अंदर या दो घंटे के अंदर अंदर वो Video आ जाएगी। ये Video आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।